दोस्तो अपनी बोरिंग नॉर्मल लाइफ से दूख समंदर की लहरों के बीच इन शांधार लक्जरी क्रूशिप्स पर एक दिन बिताना भी किसी जन्नत के मजे लेने जैसा है। और मुम्किन है कि आप में से कईले इन आलिशान क्रूश की सैर कर चुके होंगे या फिर ऐसा ही कुछ प्लैन कर रहे होंगे। लेकिन बता दो कि लाखो रुपे की टिकेट खर्च का इन लग्जरी जहाजों पर बने सुमिंग पूल्स में सनबाथ लेते हुए अपनी तस्वीरे सोशल मीडिया पर डालने वाले नवाब भी इन क्रूशिप्स के उन डर्टी सीक्रेट्स को नहीं जानते होंगे जिनके बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो बिना देरी किये शुरू करते हैं क्रूशिप्स के उनने साथ डार्क सीक्रेट्स की इस लिस्ट को जो सोशल मीडिया पर छाई इन इंप्रेसिव तस्वीरों को देखने से कभी पता नहीं चलती डंपिंग इन ओशन दोस्तो एक लक्शुरी क्रूश में कमसे कम 3-4,000 पैसेंजर्स एलाउड होते हैं जो इन लक्शुरी शिप्स पर अपनी छुटियां बिताते हैं अब क्रूश पर हूमन्स हैं तो हूमन वेस्ट तो होगा ही बता दू कि एक क्रूश शिप एक हफ़ते क लॉंग ट्रिप पर 2,10,000 गैलन हुमन वेस्ट, 1,000,000 गैलन ग्रे वाटर जो शौवर और सिंक्स में से आता है, 130 गैलन से जायदा हजाड़स वेस्ट, 8 टन सॉलिड वेस्ट और 25,000 लीटर ओईल मिक्स वेस्ट वाटर प्रिड्यूस करती हैं शिप से निकलने वाला ये सी पांच ओलंपिक साइज स्विंग पूल्स भी फिलक कर सकता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि लगश्री क्रूस की ये सारी गंदगी आखिर चाती कहा हैं, तो दोस्तों बता दें कि ये सारा हुमन वेस्ट शेक नहीं, बलकि समंदर में ही डंप किया जाता है, और वो भी त इंसानों को ही विमार करता है, और दोस्तों ऐसा भी नहीं है, कि ये सीलेज, ओशन की गहराईयों में कहीं दूर दफनाया जाता हो, इंटरनेशनल फेडरल लॉक के मुदाबिक किसी भी कंट्री के कोस से 12 मील के एरिया को छोड़कर, शिप्स अपने हुमन वेस्ट को कहीं बी डंप कर सकती है, अब जड़ा सोचिए, आप किसी रोज अपनी फेवरेट बीच पर स्विमिन करने पहुँचे और वहाँ पानी में हुमन वेस्ट तैर रहा हूँ, स्टीलिंग टेक्स, दुनिया के सबसे महंगे और लग्जरी क्रूज शिप्स, रॉयल कैरिबियन के बारे में तो आपने सुना ही होगा, वैसे तो ये आलिशान शिप फ्लॉरिडा बेस्ड कंपनी का है, लेकिन यूएस के लेबर लॉस, एन्वारिमेंट लॉस और हैवी ट किया गया है, लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि लग्जरी शिप्स कंपनीज ऐसा क्यों करती है, समंदर पर अपनी मनमानी चलाने के लिए, कंपनी अपनी शिप्स को ऐसे देशों में रेजिस्टर करवाती हैं, जहांके लॉस की फ्लेक्सिबिलिटी उन्हें समंदर म पर ट्रिप का एमाउंट तो कम ही होता है लेकिन क्रूज पर मौजूद चीजों पर लगने वाले चार्जीज कब कस्टमर की जेब खाली कर देते हैं उन्हें पता भी नहीं चलता रिपोर्ट्स के मुताबिक क्रूज शिप्स अपनी आदे से जादा कमाई इनी सब चार्जे से करते हैं दोस्तों इन क्रूज शिप्स पर काम करने वाले इन सूटेड बूटेड मैनेजर्स की फोटोज को देखकर आपको भी लगता होगा कि इनकी लाइफ कितनी शांदार होती होगी पर रियालिटी इससे कोसो दूर है लोगों को लगजरी वेकेशन आफर करने वाली इन क्रूज शिप्स में बेदाव और शोशन किया जाता है शिप पर हाई पोस्ट को छोड़कर सभी वरकर्स गरीब देशों से बहुत कम सैलरी पर ही हायर किये जाते हैं और फिर उनसे हफते के सतर-सतर गंटे काम करवाया जाता है और वो भी बिना किसी छुटी के शिप पर काम करने वाले क्लीनर्स और सूकर्स को 500-600 डॉलर्स मंथली इंकम दी जाती है और क्योंकि वेटर्स को कस्टमर्स से टिप से भी अच्छे पैसे मिलते हैं इसलिए वेटर्स को दो और भी कम सैलरी पर रखा जाता है मिसिंग केसिस 1998 में एमी लेन ब्रैली नाम की एक 23 साल की लड़की रॉयल कैरिबियन के एक क्रूज पर खो गई थी जिसे क्रूज सेलर्स ने कुछ लोगों के साथ मिलकर बेच दिया था इसी तरह एक ओल्ड कपल को उनके बच्चों ने मदर्स डे के गिफ्ट में दे कार्निवल क्रूज शिप की टिकेट्स दी थी और कपल अपना वेकेशन मनाने क्रूज पर गढ़ा भी लेकिन कभी लॉट कर नहीं आया क्रूज विक्टिम्स एसोसियेशन के मुताबिक साल 1995 से अब तर 150 से ज़ादा लोग इन क्रूज शिप्स पर गायब हुए हैं जो कहां गए इसका आज तक पता नहीं चल पाया है नो रियल पुलिस ये क्रूज शिप्स अपने आपको बहर से आलिशान और लक्जूरियस दिखाने में तो खूब पैसा बहाते हैं लेकिन लोगों की सेफटी और सेक्यूरिटी पर इनका कोई खास द्यान नहीं होता इन लक्जूरिश शिप्स में वैसे तो हाई सेक्यूरिटी और क्रिमिनल्स के लिए जेल तक होती है पर असल में ये सब दिखावा होता है ये क्रूज किसी भी देश की सीमा से दूर इंटरनेशनल वाटर्स में होते हैं जहां किसी भी देश के कानून इन पर लागू नहीं होते सेक्शल असॉल्ट और रेप इन लक्जरी क्रूजिज पर होने वाले सबसे आम क्राइम्स हैं जिनके खिलाफ क्रूज डिपार्टमेंट भी कोई स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लेता और अगर विक्टिम शिकायद दर्जिक कराना चाहे तो इसे उस देश की पुलिस के पास जाना पड़ता है जहां क्रूज रेजिस्टर्ड होता है ऐसे में जायतार विक्टिम्स केस कर ही नहीं पातो और अगर केस हो भी जाए तो भी रिजल्ट क्रूज के फेवर में ही आता है दोस्तों हमें लगता है कि क्रूज इतना एक्स्पेंजिव और लक्जूरियस है तो इसकी हर चीज फर्स क्लास होगी लेकिन ऐसा नहीं है दुनिया की हर लक्जूरि फेसिलिटी से लेस इन क्रूज शिप्स में आज भी आउट्डेटिड फ्यूल का इस्तेमाल होता है जिसे बंकर फ्यूल कहा जाता है ये एक ठिक पेट्रोलियम प्रॉडक्ट होता है जिसमें गैसुलीन के मुकाबले पांच गुना ज्यादा सलफर होता है जो पॉल्यूशन में कई गुना की बड़ोतरी करता है और शिप्स इस फ्यूल का इस्तेमाल सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि ये दूस्थे फ्यूल के मुकाबले सस्ता होता है दुनिया की कुछ कमपनीज इस पॉल्यूशन को कम दिखाने के लिए शिप्स में फिल्टर भी लगाने लगी हैं लेकिन इससे भी शिप्से होने वाले पॉल्यूशन लेवल में कुछ खास फर्क नहीं पड़ता दोस्तो अगर आप क्रूस पर हैं तो जो भी करिएगा सोच समझ कर करिएगा और वो इसलिए क्योंकि यहां रूम्स को छोड़कर हर जगा कैमरे होते हैं जो शिप्स के कोने कोने पर नजर रखते हैं सर्वेलेंस के लिए कैमराज का लगा होना कोई नई बात नहीं है लेकिन क्रूस डिपार्टमेंट पैसेंजर्स पर नजर रखने के लिए शिप्स पर हिडन कैमराज भी लगाती है ताकि पैसेंजर्स या फिर क्रू मेंबर्स उन्हें चक्मा ना दे पाए लेकिन इस से क्रू पर ट्रैवल करने वाले पैसेंजर्स को अपने रूम के बाहर कहीं भी प्राइवेसी नहीं मिलती और उन्हें हर जगा हर बग कोई न कोई देख और रिकॉर्ड कर ही रहा होता है तो दोस्तों अब तो आप भी समझ गए होंगे कि ये लक्जरी क्रूज अपनी शान शौकत को बनाये रखने के लिए क्या क्या काले कारणामे करते हैं खर इसी के साथ लक्जरी क्रूज शिप्स के सीक्रेट्स का ये सफर यही खत्म होता है नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं कि इन में से किस डार्क सीक्रेट्स ने आपको सबसे ज़्यादा हरान किया